हेलो फ्रेंड्स प्रनाली रेसिपी हिंदी एंड मराठी में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ खीरा के चिले ये खाने में बहुती जादा टेस्टी लगते हैं और बच्चों को ये बहुत पसंद आते हैं तो आप इसे पक्का ट्रै करिए तो चलिए बनाते हैं खीरा के चिले इसके लिए मैंने दो बड़े साइच के खीरा लिया हैं और ये वन टेबली अजवाइन है और यह वन टेबल स्पून जीरा पाउडर और यह टू टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर है और यह पानी है विगोने के लिए और यह कि एक कप गहु का अटा लिया है मैंने और यह हाफ कप चना दाल का बेसन है और यह प्याज है इसको इस तरह से काट लिया है मैंने अभी सबसे पहले अब एक मैंने खाली परतन लिया है उसमें इस खीरा को कद्दू कस कर लेंगे यह देखिए खीरा को कद्दू कस कर लिया है मैंने अभी इसमें ये गेहु काटा एड़ कर देंगे उसके बाद ये बेशन एड़ कर देंगे चना दाल का उसके बाद ये कटा हुआ पैज और फिर नमक हल्दी पौडर अजवाइन जीरा पौडर और ये लाल मिर्श पौडर लाल मिर्श पौडर एड़ करने के बाद अभी इसमें थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करेंगे और एक बैटर बना लेंगे थोड़ा और पानी आड़ कर रही हुआ है बैटर बनाना है इसका हमें देखिए इस तरह से गुमाते हुए इसको अच्छे से मिक्स करना है देखिए पूरा अच्छे से ऐसे गुमाते हुए इसका एक अच्छा सा बैटर बना लिया है मैंने यह देखिए इस तरह से देखिए अब अभी गैस पर मैंने एक नॉन्स्टिक पैन रखा है भी इस नॉन्स्टिक पैन पे उपर थोड़ा सा ओईल लगा लिया है मैंने ओईल लगाने के पाद यह जो बैटर है इसको ले लेंगे और इस पैन पे इसको फैला देंगे और थोड़ा सा लितिव में और अच्छे से इसको फैला देंगे ऐसे इस पे साइड में ओईल डाल देंगे थोड़ा थोड़ा और इसको अच्छे से से शेख लेंगे यह देखिए नीचे से अच्छे तरह से सिक्राइए और उपर से आईल लगा देती हुमें थोड़ा सा इस तरह से इसको पलट देंगे इस देखिए इस देखिए पीछे से और अभी इसको थोड़ा सा दबा दबा के नीचे की साइड भी अच्छे से सिक्ने देंगे अभी यह नीचे से सिक गया है इसको थोड़ा सा और पलट लेंगे देखिए बहुत ही अच्छे बनाएं यह देखिए अभी रेडी हो चुका है गयास बन कर देंगे मैं निकाल के दिखाती हूँ आपको यह देखिए अपने खीरा के चिले रेडी हो चुके हैं दिखने में बहुती सुन्दर लग रहे हैं और खाने में भी बहुती साधा टेस्टी है तो आप इसे पक्का ट्राइ करिए अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए टाटा